Haryana Police Constable एग्ज़ाम के लिए हम लोग Reasoning का एक टॉपिक है Analogy. तो Analogy से लगभग लगभग आपके तीन से चार क्वेश्चन बनते हैं, तो इसी टॉपिक को कवर करेंगे विद क्वेश्चन के साथ। तो चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। तो गाइस आज के सेशन में पहला क्वेश्चन है, बैंक जिस प्रकार संबंधित है धन से, तो उसी प्रकार परिवहन निम्न में से किससे संबंधित होगा? तो देखिए, जिस प्रकार बैंक के द्वारा क्या किया जाता है, धन का लेन देन किया जाता है, उसी प्रकार परिवहन, परिवहन सुना होगा आपने नाम, परिवहन के द्वारा क्या किया जाता है, आयात निर्यात किया जाता है। किसका किया जाता है? ऑप्शन बी, माल का आयात निर्यात किया जाता है। अगला है, अदालत जिस प्रकार संबंधित है न्याय से, उसी प्रकार विद्यालय निम्न में से किससे संबंधित होगा? देखिए गाइस, अदालत जो होता है वहाँ पर न्याय किया जाता है, हम लोग कह सकते हैं ये न्याय का केंद्र होता है अदालत। तो उसी प्रकार विद्यालय किसका केंद्र होगा? तो विद्यालय जो होता है ऑप्शन बी, शिक्षा का केंद्र होता है। अगला है, बर्तन संबंधित है चम्मच से, तो कैलेंडर संबंधित होगा। देखिए गाइस, जिस प्रकार चम्मच जो होते हैं, जो दूसरा वाला है पहले से संबंध है, बर्तन सॉरी चम्मच जो होते हैं वो बर्तन से संबंधित होते हैं, बर्तन के अंतर्गत आते हैं। उसी प्रकार इसका आंसर हो जाएगा तारीख, option D is right answer. तारीख जो है वो कैलेंडर के अंतर्गत आता है, तो option D is right answer. चलिए अगला क्वेश्चन करते हैं। अगला क्वेश्चन है, निर्देश दिया गया है प्रश्न संख्या चार से दस के लिए, निम्न में से वह जोड़ा या समूह चुनिए जो कि उसी तरह का संबंध दिखाता है जैसा कि प्रत्येक जोड़े अथवा समूह के साथ वाले जोड़े समूह में हैं। जैसे कि चौथा का चौथा क्वेश्चन है, देखिए जिस प्रकार नारियल का संबंध है खोल से, तो उसी प्रकार हमें पत्र का संबंध निकालना है। ओके गाइस, तो देखिए नारियल जो होता है वो किसके अंदर आता है? खोल के अंदर होता है। नारियल जो होता है वो खोल के अंदर होता है। उसी प्रकार पत्र जो होगा वो किसके अंदर होगा? ऑप्शन ए, लिफाफे के अंदर होगा। अगला क्वेश्चन है आपका, भोजन का संबंध है मीनू से, मीनू से, तो पुस्तकों का संबंध किससे होगा ये बताना है। देखिए जिस प्रकार मेन्यू, आपने नाम सुना होगा मेन्यू, मेन्यू के अंदर क्या आता है? मेन्यू के अंदर क्या आता है? देखिए मेनू में भोजन के व्यंजनों का उल्लेख रहता है। जैसे आप किसी होटल में जाते हैं, आपको एक मेन्यू कार्ड दिया जाता है, उसमें अलग-अलग भोजन के अलग-अलग रेट होते हैं। तो उसी प्रकार मेन्यू में क्या होता है, भोजन आता है, भोजन के व्यंजनों का उल्लेख होता है। उसी प्रकार इसका आंसर क्या होगा? ऑप्शन सी, सारणी। तो सारणी के अंतर क्या अंतर्गत क्या आएगा? उसी प्रकार सारणी में पुस्तकालय की पुस्तकें आती हैं।
तो सारणी में पुस्तकालय की पुस्तकों का उल्लेख होता है। इसका क्या हो जाएगा? Option C is right answer. अगला क्वेश्चन है, धान का संबंध है चावल से, तो दूध का संबंध निकालना है। देखिए जिस प्रकार धान से क्या निकलता है, चावल निकलता है, उसी प्रकार दूध से क्या निकलेगी, क्रीम निकलेगी। तो option C is right answer. अगला है गज का संबंध दूरी से, तो घंटा का संबंध किससे होगा? देखिए गज जो होता है ये किस, क्या होता है, दूरी का मात्रक होता है, दूरी का मात्रक होता है या दूरी की यूनिट होती है, दूरी की इकाई होती है। उसी प्रकार घंटा जो होता है वो किसकी इकाई होती है, ये हो जाएगा आपका option D is right answer. समय का मात्रक क्या होता है, घंटा या सेकंड भी कह सकते हैं। अगला है प्रतिमा का संबंध है मूर्तिकार से, तो कपड़े का संबंध किससे होगा? देखिए जिस प्रकार प्रतिमा जो होती है, आइडल या कह सकते हैं मूर्ति, वो किसके द्वारा बनाई जाती है, मूर्तिकार के द्वारा। तो कपड़े देखिए उसी प्रकार कपड़े किसके द्वारा सिले जाते हैं, तो ऑप्शन सी दर्जी के द्वारा। तो option C is right answer. चलिए अगला क्वेश्चन करते हैं। अगला क्वेश्चन है आपका, पैसा का संबंध है संपत्ति से, तो आगे का संबंध निकालने हैं दोनों। तो गाइस जिस प्रकार पहले का संबंध दूसरे से होता है वैसा ही संबंध हमें निकालना है ऑप्शन के माध्यम से। तो देखिए जिस प्रकार पैसा जो होता है, आपने पैसा जो सुना होगा, पैसा जो होता है वो संपत्ति के अंतर्गत ही निहित होती है, संपत्ति में ही पैसा आ जाता है। उसी प्रकार इसका आंसर क्या होगा, करुणा। तो option B is right answer. करुणा जो है वो दयालुता के अंतर्गत आ जाता है, मतलब दयालुता में क्या आ जाती है, करुणा, इसके अंतर्गत ही अंतर्निहित होता है। अगला क्वेश्चन है, नियमित का संबंध है यदा कदा और क्वेश्चन मार्क है आगे। तो गाइस देखिए जिस प्रकार नियमित संबंधित है यदा कदा से, मतलब ये दोनों विलोम दिए गए हैं, विलोम शब्द। यदा कदा मतलब क्या होता है, कभी कभी, नियमित मतलब रोज, तो इसका विलोम क्या हो गया, कभी कभी। तो आगे का हमें क्या ढूंढना है, तो उसी प्रकार अधिकता जो संबंधित अधिकता, option B is right answer, अधिक है ये और ये इसका संबंध हो जाएगा कुछ से, तो अधिकता का विलोम क्या हो जाएगा, कुछ, और नियमित का विलोम क्या हो जाएगा, यदा कदा। क्वेश्चन है, कौन वैसा ही है जैसे शेर, बाघ और चीता होते हैं? देखिए गाइस शेर भी मांस खाता है, बाघ भी मांस खाता है और चीता भी मांस खाता है। तो चार ऑप्शन में ऐसा ढूंढना जो मांस खाता है, तो option C is right answer. तेंदुआ जो होता है वो भी मांस खाता है। तो अगला है, कौन वैसा ही जैसे शंकु, बेलन और घन होते हैं? देखिए शंकु, बेलन, घन ये क्या होते हैं? Option B is right answer. घनाभ, देखिए शंकु भी जो होती है थ्री डी आकृति होती है, बेलन भी आपकी क्या होती है? थ्री डी आकृति होती है, और घन भी थ्री डी आकृति होती है, और घनाभ भी क्या हो जाएगी? थ्री डी आकृति। तो option B is right answer. चलिए अगला क्वेश्चन करते हैं। गाइस क्वेश्चन दिया गया है प्रश्न संख्या तेरह से बीस के लिए, और क्या कहता है, निम्न में से पहले युग्म के पदों के बीच संबंध को ध्यान में रखते हुए दूसरे युग में लुप्त उसी संबंध वाले अक्षर समूह या संख्या को बताइए। तो देखिए जैसे कि संबंध अगर आप निकालते हैं पहले का दूसरे से, तो वही तरीका हम लोग तीसरे से चौथा निकालने में लगाएंगे। तो सबसे पहले हम लोग डी ई एफ से ई एफ डी बना लेते हैं। ये कैसे बना, तो लिख लेते हैं डी ई और एफ। इससे आपका क्या बना है, एफ सॉरी ई और एफ और डी। कैसे बना ये देखिए, पहला वाला देखिए लास्ट में चला गया और जो लास्ट वाला था ये देखिए बीच में आ गया और बीच वाला पहले पे आ गया। यही तरीका एफ जी एच में करेंगे, तो एफ जी एच लिख देते हैं। लास्ट वाला देखिए क्या होगा, पहला वाला इसमें देखिए क्या हुआ था, ऊपर लास्ट में चला गया, तो इसमें भी लास्ट में कर देंगे एफ को, और बीच वाला जो जी है वो पहले स्थान पर आ जाएगा जी, और जो लास्ट वाला है वो बीच में आ जाएगा, क्योंकि ऊपर भी यही यही हुआ है। तो आपका क्या निकला अल्फ़ाबेट, जी एच एफ। तो option D is right answer, G H F आपका आंसर हो जाएगा। चलिए अगला क्वेश्चन करते हैं। गाइस आपका चौदहवां क्वेश्चन है। चौदहवें क्वेश्चन में आपको यहाँ पर बताना है, क्वेश्चन मार्क है। तो देखिए जिस प्रकार स्किप का संबंध है आर आई एफ एल से, तो हमें के बाई के जेड का संबंध निकालना है। तो सबसे पहले स्किप के सारे अल्फ़ाबेट लिख लेते हैं, एस के आई पी, और इससे आपका क्या बना है, आर आई एफ और एल। सबसे पहले आपको क्या करना है, इनके सभी के अल्फ़ाबेट कोड लिख लिख देते हैं। एस का कितना होता है उन्नीस, के का कितना होता है इलेवन, आई का होता है नौ, पी का होता है सोलह, आर का होता है अठारह, आई का होता है नौ, एफ का होता है सिक्स, एल का होता है ट्वेल्व। अब देखिए गाइस कैसे करेंगे। सबसे पहले हम लोग पहला अल्फ़ाबेट सभी के उठा लेते हैं स्टार्टिंग के, उन्नीस से हम लोग अठारह बनाते हैं, मतलब एस से आर बनाते हैं। तो देखिए इसमें कितना घटा, एक घटा। अब दूसरा अल्फ़ाबेट है के से हमें आई बनाना, मतलब ग्यारह से नौ बनाना, तो कितना घटा, दो घटा। अब तीसरा अल्फ़ाबेट है आई से हमें एफ बनाना है, नौ से हमें छः बनाना है, तो इसमें कितना घटा, तीन घटा। इसी प्रकार लास्ट वाला देखिए पी से एल बनाया है, मतलब सोलह से बारह बनाया है, कितना घटा, चार घटा। तो इसमें क्या हुआ, पहले माइनस एक घटा, फिर माइनस दो घटा, फिर माइनस तीन, फिर माइनस चार। यही तरीका हम लोग के बाई के जेड में करेंगे। तो लिख लेते हैं के बाई और के जेड। इनके अल्फ़ाबेट कोड लिख लिख देते हैं। के का होता है इलेवन, कितना होता है के का? इलेवन होता है। वाई का होता है पच्चीस, के का फिर इलेवन लिख दिया, और जेड का होता है छब्बीस। तो पहले अल्फ़ाबेट में हम लोग क्या घटाएंगे? एक घटाएंगे। तो के में मतलब ग्यारह में एक घटाए तो आपका कितना आया? दस। और दस किसका होता है? जे का। अब दूसरा अल्फ़ाबेट है बाई, बाई का होता है पच्चीस, पच्चीस में कितना घटाएंगे? दो, तो कितना आ जाएगा? तेईस। तेईस किसका होता है गाइस? डब्लू का। अब आता है अगला अल्फ़ाबेट के, के का कितना? इलेवन, इलेवन में आप कितना घटाना पड़ेगा? तीन। तीन किसका होता है? सॉरी, इलेवन में तीन घटाएंगे तो कितना आएगा? आठ। आठ किसका होता है? एच का। अब जो लास्ट वाला अल्फ़ाबेट है इसमें कितना घटाना पड़ेगा? चार। तो छब्बीस में चार घटाएंगे तो बाईस आएगा। बाईस किसका होता है? ये होता है वी का। तो ये जो चार अल्फ़ाबेट आए हैं यही आपका आंसर हो जाएगा। तो कौन कौन से आए? जे डब्ल्यू एच बी। तो option D is right answer, J W H B is right answer. चलिए अगला क्वेश्चन करते हैं। आज का लास्ट क्वेश्चन है, इंपॉर्टेंट है, देख लेना क्योंकि ऐसे भी क्वेश्चन बहुत ज़्यादा हरियाणा पुलिस के एग्जाम में आए हैं। तो देखिए पहले देखिए इसमें सी ई I S का संबंध है T Z T J F D का, तो हमें एच के एम पी का संबंध निकालना है क्वेश्चन मार्क की जगह। तो कर लेते हैं। सबसे पहले सी ई I S से हम लोग क्या बनाते हैं? टी जे एफ डी। तो अल्फ़ाबेट लिखते हैं सी ई I S, इसके अल्फ़ाबेट कोड लिख देते हैं। सी का होता है तीन, ई का होता है पाँच, आई का होता है नौ, एस का होता है उन्नीस। इससे आपका क्या बना है? टी सॉरी टी जे और एफ और डी। अब इनके अल्फ़ाबेट कोड लिख देते हैं। टी का कितना होता है? ट्वेंटी, जे का होता है दस, एफ का होता है सिक्स, डी का होता है चार। अब क्या करोगे? तो सबसे पहले आपको एक चीज़ देखना है, जो स्टार्टिंग में जो लास्ट वाला अल्फ़ाबेट है एस, इससे हम लोग पहला वाला अल्फ़ाबेट बनाएंगे जो बना हुआ है। तो देखिए उन्नीस से बीस बनाएंगे तो इसमें कितना घटा? एक घटा। अब देखिए लास्ट से स्टार्ट करेंगे और उसके पहले से स्टार्ट कर देंगे। देखिए अब है आई से, आई से हम लोग क्या बनाएंगे? जे, जे दूसरा अल्फ़ाबेट जो बना है। तो नौ से हम लोग दस बनाएंगे तो कितना इसमें किया? प्लस का एक जोड़ दिया। अब है ई, बैकवर्ड से चल रहे हैं पीछे से, तो ई से हम लोग क्या बनाएंगे? एफ बनाएंगे। तो पाँच से हम लोग छः बना रहे हैं, तो पाँच से छः बनाने में कितना जोड़ा? प्लस का एक। देखिए यहाँ पर स्टार्टिंग में जो लास्ट वाला अल्फ़ाबेट था उन्नीस से हमें बीस बनाना, तो इसमें एक जोड़ा था, मैंने माइनस कर दिया, यहाँ पर एक जोड़ा, सभी में एक एक जोड़ रहा है। अब देखिए सी, सी जो पहला अल्फ़ाबेट है उससे हमें डी लास्ट वाला बनाना है, तो सी का होता है तीन, डी का होता है चार, तो इसमें भी एक एक जोड़ा। तो मतलब बैकवर्ड सारे अल्फ़ाबेट हम लोग देखिए स्टार्टिंग के जितने भी अल्फ़ाबेट थे वो हम लोग पीछे से स्टार्ट किया और सभी में एक एक जोड़ते गए और आपका आंसर मिल गया। यही तरीका हम लोग लगाएंगे एच के एम पी में, एच के एम पी।
तो सभी के अल्फ़ाबेट कोड लिखते हैं। एच का होता है आठ, के का होता है इलेवन, एम का होता है तेरह और पी का होता है सोलह। अब देखिए पी में हम लोग सोलह में एक जोड़ेंगे सत्रह, सत्रह किसका होता है? क्यू का। अब देखिए से पीछे से सेकंड अल्फ़ाबेट है एम, एम का होता है तेरह, इसमें भी तेरह में एक जोड़ेंगे तो आपका कितना आ जाएगा? चौदह। चौदह किसका होता है? एन का। अब है अब है के की बारी, के का होता है इलेवन, इलेवन में भी अब अब हम लोग एक जोड़ेंगे तो आएगा बारह, बारह किसका होता है? एल का। अब आठ में भी एक जोड़ देंगे तो नौ, नौ किसका होता है? आई का। तो ये जो चार अल्फ़ाबेट मिले हैं यही आपका आंसर हो जाएगा। तो ये ऑप्शन किसमें आ रहा है? ऑप्शन ए में, क्यू एन एल आई। तो option A is right answer. तो गाइस आज के इस वीडियो में इतना ही। अगर आपको वीडियो पसंद है वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को भी सब्सक्राइब करें। Thank you.